अब तो बता दे यार कल्पू, क्या हुआ तुझे? कब से मूड ऑफ है तेरा?
दादा छुट्टी है ना, और कोई भी काम में मन नहीं लग रहा, बहुत बोर हो रहा है।
एड़ा ना किसी और को बनाई हो। मैं तब से देख रहा हूं तेरा सारा ध्यान इस फोन में है। हम्म, किसी के फोन का इंतजार है क्या?
वो मेरी एक फ्रेंड का फोन, वो मुझसे नाराज है।
कौन सी फ्रेंड? कविता, किरण या वो चिपकू प्रतिभा?
आप नहीं जानते दादा, ऑफिस की फ्रेंड है, नई वाली। वैसे आप क्यों इतनी इंक्वायरी कर रहे हो? मुझे नहीं बताना, मेरा मूड बहुत खराब है, ठीक है? मुझसे मत पूछो ये सब।
ओ हेलो, नहीं बताना तो मत बता, भड़क क्यों रही है मुझ पे? एक तो मैं भाई के नाते प्यार से पूछ रहा हूं और तू उल्टा मेरे ऊपर ही बरस रही है। कर ले खुद, समझाओ कुछ इसको।
बाप रे, ये सब क्या है कल्पी? और ये पक्या ऐसे क्यों चला गया? फिर झगड़ा किया क्या तुम दोनों ने? अच्छा ये ले प्रसाद। उल्टे हाथ से कोई प्रसाद लेता है क्या? क्या सोचती रहती है तू?
काय को डांट रही है इसको? कल्पी शरबत बना बेटा। तुम आओ इधर आओ, बैठो।
साफ कौन करेगा विट्ठल? कल्पी, बाबा ने शरबत बोला है, नींबू पानी नहीं। चल हट, किधर है ध्यान तेरा?
गणपति बप्पा मोरया। कल्पी आज इतनी बढ़िया पूजा हुई है कि मैं तुझे क्या बताऊं। तुझे पता है, मैंने भगवान से मांगा कि मेरी कल्पी की मुट्ठी में एक पूरा आसमान देना सपनों का। और तुझे पता है आज कौन दिखा वहां पे? बता अच्छा कौन दिखा होगा? अरे वो नीतू मेम साहब मिली थी। उनको मंदिर में देख के मुझे तो लगा ये अपने घर का रास्ता भूल गई। ये आई होगी पैसे वैसे मांगने। क्या है वो, जितने बड़े लोग उतना हाथ फैलाते रहते हैं, नहीं समझे?
विट्ठल, मजाक क्यों उड़ा रहा है तू मेम साहब का? मेम साहब अब बदल गई है और मंदिर में आना अच्छी बात है।
अच्छा
उस दिन मेम साहब ने हवन भी रखा था और होली के दिन चाल में भी आई थी। कुछ समझा?
समझा, सही बोलती है वैसे तू।
हाँ।
अरे अरे अरे, अरे, ये सब बहुत काम कर लिया है, हमें उससे क्या करना है। बैठो।
नीतू मेम साहब हो या कोई मेम साहब हो, आप किसी के घर काम तो करना नहीं है। बहुत काम कर लिया है अब इन हाथों में, अब इन हाथों को आराम करना है, ठीक है?
लेकिन बाबा उनका फोन आया था, वो आई के लिए पूछ रही थी। हेलो, नहीं चाहिए मुझे कोई क्रेडिट कार्ड। आप लोगों को समझ में नहीं आता? डिस्टर्ब मत कीजिए, ओके? कोई काम नहीं है क्या आप लोगों के पास?
कल्पी, ये क्या तरीका है फोन पर बात करने का बेटा? वापस फोन लगा और सारी बोल।
मैं क्यों सॉरी बोलूं आई? गलती उनकी है, बार बार डिस्टर्ब कर रहे हैं वो लोग।
Kamla, she is right. ऐसे बिना किसी बात के किसी को फोन करके डिस्टर्ब करना ठीक नहीं है।
नहीं ताई, ये गलत है। काम है उन बेचारों का, वो लोग अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। और जब कल्पी काम पर जाती है वो भी तो अपनी ड्यूटी करती है ना। अगर हम लोगों को कुछ नहीं चाहिए तो हम लोग प्यार से भी मना कर सकते हैं। दिल नहीं दुखाना चाहिए किसी का ताई।
आई तू बस मुझे ही डांट, अगर कोई और मेरा दिल दुखाए उसका क्या?
किसी का दिल दुखाना अच्छा नहीं होता। कितना बुरा लग रहा होगा कल्पी को।
ओए, अब तू फोन उठाने का बहाना मत ढूंढ। जब उसका दिल दुखेगा ना तभी तेरे दिल का दर्द समझेगी वो। अब तक तो तू उसके पीछे जाता था, अब उसको तेरे पीछे आने दे। जो तू अब तक फील करता आया ना, उसे भी वही फील होने दे। इसलिए प्लीज फोन उठा के प्लान चौपट मत कर।
मैं टीनेजर्स की तरह बिहेव नहीं कर सकता यार।
जानता हूं तू टीनेजर नहीं है, लेकिन कल्पना तो बीस इक्कीस साल की है। बचपना चलता है यार। I am sure वो मरी जा रही होगी तुझसे बात करने के लिए, तड़प रही होगी वो, और किसी से कह भी नहीं पा रही होगी। <laughs>
कल्पी, आई को बता किसने दिल दुखाया है तेरा?
छोड़ आई, तू भी ना, पहले डांटेगी और फिर बोलेगी कि क्या हुआ।
पक्का कल्पिका किसी के साथ झगड़ा हुआ है, इसीलिए परेशान है विट्ठल।
ऐसा कुछ नहीं है, ये ले प्रसाद खा।
तुझे पता है कल्पना कैसे रिएक्ट कर रही होगी? बेचैन होगी, यहाँ वहां टहल रही होगी।
I know, कभी हाथों को मसल रही होगी, कभी फोन को देखते हुए अपने बालों को कानों के पीछे कर रही होगी।
सर आप ऐसा क्यों कर रहे हो? प्लीज फोन करो ना।
किसी काम में मन नहीं लग रहा होगा उसका। कभी चीजें समेट रही होगी, कभी बिखेर रही होगी, कभी नाखून चबा रही होगी और कभी गुस्से से फोन को देखकर झल्ला रही होगी।
बस यही बेचैनी बढ़ने दे उसकी। जब यही बेचैनी बर्दाश्त के बाहर हो जाएगी तो वो खुद दौड़ के तेरे पास आएगी। शायद आज रात को उसको नींद भी ना आए और कल जो तुझे मिले एक अलग ही कल्पी मिले, जो तेरे मुंह पे दरवाजा बंद नहीं करेगी बल्कि तेरे लिए अपने दिल का दरवाजा खोलेगी। क्यों?
I hope वो सुबह जल्दी आ जाए। मुझे उस पल का इंतजार रहेगा।
ताई, ये अंग्रेजी अखबार। कमला नाश्ता बना गया?
हाँ विट्ठल तैयार है।
जल्दी दे दे, बहुत भूख लगी है।
और जरा कल्पी को देख तैयार हुई कि नहीं।
कल्पी कहाँ गई?
मैं रेडी हूँ आई।
ये ले विट्ठल।
पक्या चाय पिएगा बेटा?
हाय, इलायची वाली स्पेशल।
कल्पी को क्या हुआ है आज?
हाँ, अरे बाबा सॉलिड खुशबू है, मजेदार।
क्या हो गया?
ताई, मैं कैसी लग रही हूँ?
Thank you I. क्या बात है कल्पी।
आई, टिफिन तैयार है?
हाँ हाँ तैयार है। क्या बात है कल्पी, आज सुबह उठकर एकदम तैयार होकर ऑफिस जल्दी जा रही है, कोई फंक्शन है क्या?
फंक्शन? मेरे कपड़े फंक्शन वाले लग रहे हैं। मैं कुछ ज्यादा तैयार हो गई क्या?
नहीं रे, तेरी आई तो कुछ भी बोलती है। बहुत बढ़िया लग रही है, बहुत सुंदर लग रही है। और ऐसे ही तैयार होकर जाया कर ऑफिस। तैयार होकर जाना बुरी बात नहीं है। कमला सुनना।
क्यों?
अरे यहाँ लगाते हैं, नजर ना लगे। दे दे दो टिफिन दे दो।
चलो मैं जाती हूँ।
अरे कल्पी, टिफिन तो लेके जा बेटा।
हाँ, बस में बहुत भीड़ होगी आई, और आज मुझे जल्दी पहुंचना है, इसलिए निकलती हूँ। बाय बाबा, बाय आई, बाय दादा।
ठीक है, बाय बाय बाय।
बाय।
कल्पी।
यार कल्पी, आज तो बड़ी खुशबू उड़ाते जा रही है तू।
मौसम खुशबू का ही है।
हम्म। अरे कहाँ जा रही है इसे उड़ के?
<laughs> मुझे पंख लग गए काकी।
उड़ ले उड़ ले।
गुड मॉर्निंग काका।
गुड मॉर्निंग बेटा।
कल का दिन भी क्या दिन था। काश ये संडे रोज मेरी जिंदगी में आए तो जिंदगी तो हॉलिडे बन जाए। हाय कमला माँ, I love you.
अरे पाखी, तुझे क्या हुआ बेटा, तू ठीक तो है? इतनी जल्दी उठ गई? ऑफिस में बहुत काम है क्या?
हाँ कमला माँ, प्यार तो ऐसे ही होता है ना। मैं तो एक्साइटमेंट में जल्दी उठ गई थी। I love you कमला माँ।
पागल है तू, पागल। पाखी, अब तो बड़ी हो गई है बेटा। जब बचपन में सब शरारत करती थी तो चलता था। हाँ,
आपकी पूकी बेबी तो कब की बड़ी हो गई है, उसे प्यार जो हो गया है। She is in love Kamla माँ। And you know what, कल का संडे मेरी लाइफ का बेस्ट संडे था। पूछो क्यों? क्योंकि Raghav सर पूरी सुबह और पूरी दोपहर मेरे नजरों के सामने थे।
ये तो अच्छी बात है बेटा।
और आपको पता है क्या, वो तो मेरे साथ पूरी रात भी थे।
क्या क्या मतलब है तेरा?
<laughs> अरे सपनों में कमला माँ, हाय कितना romantic सपना था वो।
देवा, थोड़ी पर लाज नहीं है तुला? बेशरम, तू बहुत बदमाश हो गई पाखी। टेंशन होता है मेरे को, टेंशन तेरा सोच के।
अरे आपसे क्या शर्माना कमला माँ, एक आप ही तो हो जिससे मैं सब कुछ डिस्कस करती हूँ। आप ही तो हो मेरी बेस्ट फ्रेंड।
लेकिन पाखी, एक बात बोलना चाहती हूँ। कल्पी मुझसे कोई बात नहीं कहती, कुछ नहीं बताती मुझे।
क्या बताएगी वो आपको? उसकी लाइफ में कुछ होगा तो बताएगी ना। उफ, बहुत ही बोरिंग है वो।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है पाखी। आज कल्पी ना बिल्कुल तेरी तरह जल्दी उठ गई, बहुत खुश थी, अच्छे से तैयार भी हुई। ऐसी तैयार तो वो अपने बेस्ट फ्रेंड की शादी में भी नहीं होती बेटा।
अच्छा कमला माँ, I think कहीं उसे भी मेरी तरह किसी से प्यार तो नहीं हो गया?
मुझे नहीं पता, मुझे तो बस कल्पी की बहुत फिक्र होती है।
आप टेंशन मत लो, मैं सब संभाल लूंगी। अच्छा अभी फोन रखती हूँ। हाँ बाय।
हाँ हाँ।
अच्छा कल्पी छुपी रुस्तम, हाँ अब तो पता लगाना ही पड़ेगा कि वो कौन है जिसने तुम्हारा दिल चुराया और तुम्हारी रातों की नींद भी।
यार have patience, इतनी फास्ट ड्राइव मत कर। देखना वैसे भी कल्पना पहले ही ऑफिस पहुंच चुकी होगी। कल तूने उसको इतना इग्नोर जो किया। मेरे प्लान कभी फेल नहीं होते Raghav।
No chance, she is always on time. ना एक मिनट पहले ना एक मिनट बाद।
चल लगी पांच सौ की शर्त, आज तो तू पक्का हारेगा। कल्पना ऑफिस पहुंच भी चुकी होगी और बेसब्री से तेरा इंतजार कर रही होगी।
Good morning madam. Madam आज आप इतनी जल्दी आ गए?
साहब नहीं आए?
साहब इतनी जल्दी कहाँ आते हैं, उनको तो अभी टाइम लगेगा।
नहीं आई। बस देखा,
क्या यार रामू,
Good morning sir.
क्या बात है, कोई आया नहीं अभी तक?
सर अभी टाइम कहाँ हुआ है? हाँ वो कल्पना मैडम आ गई हैं, अगर कुछ काम हो तो उन्हें बुलाऊं।
तुम जाओ।
Okay sir.
अब निकाल हजार रुपए। चल माफ किया, लेकिन ये तो कबूल कर कि इग्नोर करने का मैजिक तुझे समझ आया। अब ध्यान रखना, उसको भाव मत देना। जैसे मैं कहता हूं वैसे कर, इग्नोर कर उसे।
This is not right. वो नाराज हो गई तो, अगर सचमुच में हर्ट हो गई तो?
फिलहाल तू अपने दिल की सोच। देख, अगर तूने आज जैसे मैं कहता हूं ऐसा नहीं किया ना, तो अब से एडवाइस देना बंद।
ठीक है, मैं वैसे ही करूंगा जिस तू कहेगा।
गहरी सांस ले, सीना फुला and give a full attitude.
Good morning sir.
Good morning Kalpana, आज तो बड़ी डिफरेंट लग रही हो, कोई खास बात?
नहीं सर।
क्या हुआ, आज तुम जल्दी आ गई? अरे हाँ, मैं तो भूल ही गया, आज महीने का आखिरी दिन है, मतलब तुम्हारा इस ऑफिस में तीसवां दिन। तुम्हारे तीस दिन का चैलेंज वो पूरा हो गया है ना? तो क्या डिसाइड किया तुमने, तुम्हें इस ऑफिस में रहना है या नहीं? It's fine Kalpi, तुम जो भी डिसाइड करोगी मुझे मंजूर है। मैं चाहूंगा कि तुम इस ऑफिस में काम कंटिन्यू करो, बाकी तुम्हारी मर्जी। बता देना मुझे तुम्हें काम करना है या नहीं। Okay?
Raghav, conference call attend करनी है ना? कम।
सर।